पड़े कमरे, आज मोमेंटो से भरे में, यानि एक ट्रक मोमेंटो रखा होगा, लेकिन उसकी वेलू नहीं है, उसकी वेलू है जो वो जामेटरी बार्स था, वो हमें सब प्रेणा देने के काम करता है, जो जीवन के सुर्वात में बिलाता है मैं पुराने से लमहों को कि येन में ख्वाफ देखता है आदमी, खवाफ देखा मैंने, मिरे पिता जी ने मेरे लिए ख्वाफ देखा, म मांने भोला कि डॉक्टर बनाएंगे, पिता जी ने का इसको बैपारी बनाएंगे, कि कॉमर्स लेगा, वो कहि timest साइंस लेगा, अब एक कीक्षा पूरा करना है तो कॉमर्स दिला दिया कॉमर्स लेने के बाद में फस्त आता गया मा बोलती थी डॉक्टर बनाने का सपना देखा था हमारी सहली थी उसका लगा डॉक्टर हो गया मेरी खुआइस पुरी नहीं होगी तो मैंने बियस्दी किया बियस्दी करने के बाद में कलम वाला डॉक्टर बन गया सुई के डॉक्टर के बजाए लेकिन खुआज था कि बूरा करना है खुआज थी कि इनको डॉक्टर बनना है और बनने के बाद फिर मन में आया बच्च्वन में मैंने तीस्वे चोथे में था तो मुझे इतिहास और गड़ित पढ़ने का सौपता मैं इंटर और हाइस्कूल के प्रश्णों को सौल करता था तो बच्पन में मुझे गोधी ले लेते थे सामने वाले अब मुझे करता था तो गुरुजी गुरुजी बनते बनते मुझे लगा कि मैं टीचर बनूगा मेरा मैं ख्वाप था स्रिक्षक बनूगा 16 कमप्टिशन में बैठा उसमें 15 में मैं सेलेक्ट हुआ और इंदुस्तान की बड़े से बड़े कमप्टिशन थे उसमें मैं आया सायद प्रजे जी तो नेता वाले थे मैं पढ़ने वाला था तो समय लेकिन मैं ख्वापता की टीचर बनू और टीचर बनने में मेरी ख्वाइस थी कैसे बनू तो मैं जब पहुंचा तो जातनेताओं ने मेरे प्रोफेसर की पिटाई कर दी मैं अपना लेने गया था मैं एक कमप्टिशन में आ गया था तो लोगों ने इन्हों ने नीकी तो टीचर को पैर्च होते थे तो उन फुर्वक्षर के लिए पार रेटकों कोई पूँचार क्वाराfolg क्या करती गरते हो क्या अत डिलक्षर को अच है पहले लोग्स को मानते थे, मुझे एक बात उनकी घर करके मैंने का मैं करूँगा, मेरे घर में डेट सो लोग काम करते थे, छोटा विजनिस था लेकिन पिता जी का अच्छा सेट अब बात बे बना, और मुझे ग्यारा सो रुपे में पार्ट टेम लेचल से पहले, और मेरे ड्राइवर को मिलता था दो हजार रुपिया, तो मेरे पिता जी ने कहा कि दो जमील तुम वो कितना मिलता है, बोला पंडी जी दो हजार मिलता है, मेरे बेटा ग्यारा सो पाता है, लेकिन मेरे मन में ख्वाईश थी कि मैं टीशर बनूगा, और मैं पार्ट टाइम लेचल स से रीडर, रीडर से प्रोफेसर, प्रोफेसर से आगे बढ़ते बढ़ते तमाम मुकामों को प्राप्त करने में मेरी ख्वाईश से पूरी हुई, मैं जो कहना चाहता था कि आधरनी माता जी ने जिन ख्वाईशों के बात करी, तो उस बुस्तक का मैंने हलाकि बुस्तक का क आवरन देखा है क्योंकि मैंने भी छे बुस्तके लखी और मेरा स्वभा के था कि मेरे अंडर पे 20 सोध हुए और 40 मेरे इंटरनेस्ल पेपर छेपे तो लिखते लिखते मुझे एक अभिहास हुआ आपकी थीम है बच्ची को लेकर बच्ची पैदा हुए आज़कल क्या है लड़की हो गई तो घर में लगता है इसे सोक शंदेश आ गया लड़का हो गया तो ढोल मजीरा बजने लगते हैं बच्ची की पैदा होने के बाद खोईस होती है जबकि मा के लिए विसे लगाओ होता है बच्ची को हाला कि बहुत से बड़े बच्ची हो जाते हैं मैं अभी एक किसा याद कर रहा था कि मैं अभी ब्रदहास्रम में गया था मेर बनने के बाद नगर निकर ने बनाया था मैं ब्रदहास्रम में गया ब्रजेजी भी मेरे साथ उसे मैं लामे थे, मैं कॉमस में था उसे एक साथ साइस जूनियर थे एक विद्यार्थी मेरे साथ में पढ़ता था और वो विद्यार्थी मेरे साथ में पढ़ता था तो उसकी पिताजी आईएस थे वो शार भाई थे और वो जब अंग्रेजी में उसको पढ़ाया था में हिंदी में था जब में हिंदी में बोलता था तो उसकी पिता जी डाटते थे ऐसे लोगे साथ मत रहा करो तुमारी अंग्री जी खराब हो जाएगी समय का बदलाओ आया और में जब अभी विद्धास्रम में गया तो वो बुजर्ग वेक्ति मुझे मेर बन तो देखते देखते बुढ़ी आखें वरद्धास्रम में रहने वाले वो बेरती बजह हम सुनते वे उसे कते बेटा तुम दिनिश शर्मा हो गया मैं दिनिश हूँ आप वहला अंकल नहीं कहा आपको नाराश्त नहीं अंकल नहीं कहा अच्छा किया तुमें बेने कहा इसा दूसरा क्या करता है वो बेटा नियू यार्क में है तीसरा क्या क्या करता है बेटा वो तो इंजिरिवर के करनाटका में है चोधा बेटा माताजी क्या करता है वो बेटा वो गोंती नगर में रहता है मैंने का चार बेटे हैं और आप ब्रधास्रम में रहते हो फिर दोनों बति-बति शुख हो गई लेकिन मा से नहीं रहा है बोला न े सी वाद नहीं बीटा अभी तीन दिन पहले क्यों जी बताते क्यों नहीं हो तीन दिन पहले तो मेरे चोटे बेटे का करनाटिका स्यपर आया था बंगलावर से बोलना था मम्मी सिर में दर्द हो रहा हो तो ये नुस्री पुलिया से डाक्टर नर्सिंग की दवा ले लेना ठीक हो जाओगे अभी तीन दिन पहले तो बेटे ने कहा था मेरा बेटा बहुत ख्याम लगता है माँ बेटे को भूल नहीं पाई बेटा माँ को भूल गया और बेटा ने माँ पिता जिसने उसका बोज़ उता रहा था उसको लेकर उसने व्रधास्रम बेराग दिया आदुनिक्ता के परविश्पे हम उस सित्यों को भूल गये जिन्होंने हमें हमें पैदा कि हमें आगे बढ़ाया मैं उन भावों में इसलिए विलुक तो होता दिखा कि जब मैंने देखा कि मिश्रा जी इतने माता और पिता के साथ में मंचा सिन्वे है अश्रवाद है उनका और अगर अश्रवाद नहीं हो तो आप बढ़नी सकते हो भगवान के बाद इस धर्ती पर कोई भगवान अगर है तो वो मा और पिता है और एक शीच में सायद रखो अगर आप खुद में अच्छी संतान नहीं हो तो आपकी संतान कभी अच्छी नहीं हो सकती अच्छी संतान अगर लाना है तो खुद में अच्छी संतान बनना पड़ता है और मैं समझता हूँ कि उस परिष्टित्यों में आने कारण उनका क्या रहा होगा ब्रद्द जो दंपत्य थे मैंने उसे पूछा तो पिता ने बड़े धीमे से कहा बेटा तुम कहा रहते हूँ मैंने का मैं अपनी मा के साथ पिता के साथ रहता हूँ बेटा तुमने उसमें मैंने विवाह नहीं मेरा हुआ था बेटा तुमने विवाह क्यों नहीं किया मेरी मा है मेरे पिता है मैं रह रहा हूँ जीवन में समाज में काम करना चाह रहा हूँ तब तक उनकी आँखों में आया मैं इंसे कहती थी कि अपने संस्कार और संस्कृत मत भूलने दो बच्चे को लेकिन ये हमेशा अंग्रेजी की बात करते करते थे यह पाहशात्य सरस्कित है जो व्यापार है, व्यापार दो सब कुछ बिजका हुआ है, जो भारत की सरस्कित है, वो परिवार है, जहाँ सब कुछ एक तुछ सरी है, तो यह परिवार की सरस्कित में जो जर्म लेता है, उसकी ख्वाप भी पूरे होते हैं, उसकी ख्वाइस से भी पूरी होती है और मैंने समझा कि जो आपने बच्ची को लेकर किया है लड़की पैदा हुई साधी की इसकी सिक्षा की समाज में किस तरह जाएगी घर ठीक के लोट के राएगी की नहीं आएगी आएगी तो कहीं कुछ समाज में उसको कुछ कोई कहेगा तो नहीं आएगी अगर उसको मैं नहीं रही तो मेरे बाद में लड़के जो भाई हैं उसको ठीक से देखेंगे कि नहीं देखेंगे तहीं भावियां उसको अलग तो नहीं कर देंगी ये तमाम चिंताओं में माता पिता पैदा होते ही बच्ची की बड़े होने से लेकर अंततो गत्वा जब तक वो अपने सस्राल में नहीं चले जाती तब तक उसकी चित्ता में बिलुक्त भाव से रहते हैं और मैंने जो सूथ पूरा आवरोन का जो मुख्य पिष्ट देखा है वो इनी सारे संदरवों के इर्टिगर्ट घूंता है और आखिर में जब हम अपने गंता पे पहुंचते हैं तो पता चलता है कि वो शुकी परिवार में विलीन हो गई उपने साथ में अब एक अच्छे स संस्कृत में जीते हैं उनके परिवार में बिखरा होता है क्योंकि जो जन्मा है वो कमाएगा जो कमाएगा वो खाएगा यह पश्यम की संस्कृती बोलती है हम और यह भारती संस्कृत है इसको हम हिंदू संस्कृत कभी-कभी बोलते हैं जिसमें कि जो जन्मा है वो तो आज पुर्स्तक के विवोचिर के मात्रम से यहां पर आए और मुझे तो हाला कि आप लोग तो कलाकारों को सुनने के लिए बैठे हूंगे फिल्म के हिरो अच्छा सा गाना गाएंगे वाचे अच्छे गीत का रखे गीत सुनेंगे और मैं अपना बयान करने लगा लेकिन मुझे अच्छा लगा जब अभी मैं देख रहाता है आप खड़ा था आप साइड़ फोटोग्राफर चले गए ऐसी जीन्स पहने थे लेकिन में वो फुल जीन्स हाफ दिखाई पड़ गए थी कई दिये कैसे फटी भी थी पहले क्या होता था मुझे ध्यान दे आया अच्छा लगा इसको देख भी साज पीशे होंगे क्या मुझे ध्यान आ रहा था एक बच्वन में बच्वन में अम्मा मजी बहुत प्यार करते थी इसकोटर ने में साके से जलूगा है जब तक मैं अपने कमाने नहीं लगोंगा तब तक मैं स्कूटर कारत नहीं चलूगा है तो मैं स्कूटर से जुबली कॉले बढ़ता था जागा था साकील से चलते चलते मेरी पैंड फट गई वो घर पे आई बहुत ज़्यादा सिल बिलो इसको अब मेरी माँ जोड़ जोड़ से रुण लगी बोली यहां जी समय आगया कि मेरा बेटा फटी पैंड पहनेगा नहीं शल सकता मैं फिर भी मेर बनने के बाद में गया एक दोस्त की हर्मनों ने बुलाया मुझे बंची कि साल किरा थी मैं पहुंचा उनके व